है, एक्ने है, डार्क सर्कल है, इन सब के लिए almond oil से बेस्ट सोल्यूशन कुछ भी नहीं है।
ओह my God, ये देखिए कितना सारा oil निकला और यहाँ पे फिल्टर होके निकल रहा है पूरा चंडी।
ये देखिए, अब ऐसे करके
तो ये देखिए, फ्रूट्स में अगर बात किया जाए तो बादाम आती है सबसे महंगी और इससे भी महंगी आते होंगे पिस्ता और काजू, पर लोग इंडियन में जो खाते हैं बादाम, तो ये आज मैं आपको बताऊंगा बादाम का तेल तीन हज़ार रुपये लीटर बिकता है, राइट मैडम? तीन हज़ार रुपये लीटर बन, मिलता है ये। और ये कैसे तैयार होता है ये मैं आपको दिखाऊंगा एकदम proper A to Z start से लेके एंड एंड तक। तो चलिए आज बॉम्बे फूड आपको ये तीन हज़ार रुपये लीटर तेल कैसे तैयार होता है आप हमारे लिए बादाम के बताइए, मतलब कैसे प्रोसेस स्टार्ट होने वाला है और इसके बेनिफिट्स भी बताइए। मैंने ये भी सुना है कि लोग कहते हैं कि बादाम खाने से आदमी का दिमाग तेज चलता है आदमी को, ये बात सच है क्या? आप बताइए।
नहीं नहीं, मैं मैं तो देखिए मेरे पास जितनी जानकारी है उससे कई जानकारी बहुतों के पास ऑलरेडी होगी, जो देख रहे हैं उनके पास भी बहुत भंडार होगा। और ये बुज़ुर्गों का कहना है, डॉक्टरों का कहना है, जितने लोगों ने इसके बारे में खोज की है उनका कहना है कि कैल्शियम से भरपूर है बादाम। बादाम खाने से याददाश्त अच्छी होती है, चेहरे के लिए सुंदरता बढ़ाता है। अगर स्किन अच्छी बनानी है तो बादाम से अच्छा कोई सोर्स ही नहीं है। oil क्रीम, ये जो हम इतनी महंगी क्रीम्स लगाते हैं ना, उसे हमें टाटा बाय बाय कर देना चाहिए। लेकिन यस, चीज़ आप कोई भी यूज़ करें, लेकिन वो केमिकल फ्री हो, वो प्योर हो, वो इम्पॉर्टेंट है। आज हम आपको पूरी प्रोसेस दिखाएंगे कि Ecosure wood cold press oil, जब कोई oil एक्सट्रैक्ट करता है, वो कोई भी सीड हो, तो उसकी प्रोसेस क्या होता है होता है पूरा, और वो कितनी प्योरिटी के साथ काम करता है। वो सिर्फ कस्टमर को बताता ही नहीं, सिर्फ दिखाने तक नहीं होता है, ऑन ऑफ the record वो जो काम करता है बहुत क्लियर होता है। प्रोसेस दिखाते हैं। सत्रह किलो हमने बादाम ले लिया है। अब ये धीरे धीरे ये सारा बादाम मैं इसमें डालने वाली हूँ।
तो
अब ये देखिए, हमने बादाम डालना शुरू कर दिया है और ये धीरे धीरे इस तरीके से पाउडर होगा।
तो ये देख लो मैम जैसे बादाम डाल रहे और यहाँ पे ये सारे बादाम यहाँ से इस रॉड से, इसको बोलो कुछ भी, क्या बोलते हैं मैम इस डंडे को?
ये ये लाट बोलते हैं इसको, हाँ, लकड़ी का है।
लाट है ये, ये लाट से ये बादाम कैसे इस कोने में कूटी जा रही है।
ये देखिए, अब ऐसे करके
तो ये देखिए, तो आप लोग भी देख लो, सत्रह किलो बादाम डाल दी हमने और कैसे रखा गया है।
ये पूरा सवा घंटे का प्रोसेस होता है। हमने जैसे दिखाया था सेवनटीन के जी लिया है बादाम। अभी धीरे धीरे इस तरीके से पूरा पाउडर होगा। फिर इसमें हम एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट्स हैं जो हम ऐड करते हैं। मार्केट में लोग दूसरे जो तेल में वो केमिकल ऐड करते हैं, हम इसमें शुद्ध पानी, वाटर ऐड करते हैं, जल ऐड करेंगे और बस वही एक प्रोसेस है। और फिर तेल ये थोड़ा सा हल्का, जितना हम गर्म पानी पीते हैं उतना ही गर्म ये तेल करेंगे और उसके बाद ये तेल निकाला जाता है। इसको फिर कोई other than other than this कोई प्रोसेस होता नहीं, इसमें कोई प्रोसीजर ही नहीं है। सिर्फ तेल निकाला, फाइबर खाली बैठा और पैक करके वो कस्टमर तक पहुंचाया जाता है।
ये देख लो मशीन जैसे चल रही थी और धीरे धीरे ये बादाम के ऑलमोस्ट पाउडर थोड़ा थोड़ा हो गया, पर अभी थोड़े भी रह गए मेरे हिसाब से। आंटी अभी भी थोड़े रह गए ना मैम?
यस, ये रह चुके हैं। अब ये धीरे धीरे बाद में पाउडर होंगे। अब इसमें वाटर ऐड करेंगे। अब वाटर ऐड करेंगे और वाटर ऐड करने के बाद ये धीरे धीरे जो बचे कुचे हैं ये सारे के सारे ये भी पाउडर हो जाएंगे।
तो अभी पानी ऐड करेंगे। सत्रह किलो में दो लीटर पानी नहीं,
नहीं नहीं नहीं, सत्रह किलो में एक लीटर पानी जाता है।
आप लोग देख लो इसका धीरे धीरे कलर भी चेंज होने लग गया है। अब और भी लगेगा ना टाइम,
बिल्कुल, अभी और थोड़ा वक्त लगेगा। अभी तो ये पाउडर हुआ, आपके सामने मैंने वाटर ऐड किया। अब वाटर ऐड करने के बाद इसमें एक बोलते हैं ना, एक टेम्परेचर क्रिएट होता है और जब दोनों के बीच में ये घर्षण होता है उसके बाद ये तेल छोड़ना शुरू करता है। आप देखेंगे तो थोड़ी सी मात्रा में आपको तेल देख दिख ही रहा है। अभी ये और वक्त लगेगा तो जो ये पूरा भर जाएगा और जो तेल का कलर अभी थोड़ा आपको कैसे एकदम डार्क ऐसे डस्टी लग रहा है, तो फिर ये धीरे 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 इसी तरीके से ये क्लियर हो जाएगा तेल और तेल का रंग आपको पीला कलर दिखेगा।
ये देख लो
पूरा प्रोसेस देखिए।
पीला रंग दिखेगा।
हाँ पीला बिल्कुल। अभी आप ये देखिए, तो तभी आपने देखा था कि ये तेल का क्या कलर था और अब देखिए तो हल्का सा तेल का जो क्वांटिटी था वो भी बढ़ चुका है और कलर भी। अब थोड़ा और वक्त लगेगा तो आपको ये तेल ना और आपको क्लियर और येलो कलर में नजर आएगा। क्रीम को छोड़कर आप इस इसे अपना लें तो आप अपनी स्किन की क्वालिटी देखेंगे कि किस तरीके से डे बाय डे इम्प्रूव होती है। एक्ने है, डार्क सर्कल है, इन सब के लिए almond oil से बेस्ट सोल्यूशन कुछ भी नहीं है। तो ये बात रही चेहरे की या आपके स्किन केयर की। अब आप इसे एज अ हेयर oil भी यूज़ कर सकते हैं। बादाम का तेल लगाने वाले बहुत लोग हैं। इस बात को अब मैं बहुत अच्छे से पिछले एक साल से कांस्टेंट मैं डिजिटल काम कर रही हूँ, तो ये बहुत अच्छे से समझ चुकी हूँ कि लोग आ, सिर्फ कोकोनट oil ही नहीं हेयर में लगाते, अलग अलग तरीके की तेल ट्राई करते हैं, जिसमें हाईएस्ट डिमांड अगर किसी चीज़ की है, हमारी बेस्ट सेलिंग कोई oil है कोकोनट के बाद है तो आलमंड है, कि आलमंड को भी एज ए हेयर oil लगाया जाता है और लोगों को काफ़ी फ़र्क पड़ा है।
सो, अभी अपन देख लो, अभी भी देख ही रहे हैं मिल्क का, अभी इसका एक्सट्रैक्शन अभी भी चल ही रहा है oil का। तो अभी देखो ऑलमोस्ट कलर चेंजेस होने लग गए। तो ये oil है ना, राइट?
यस, अब देखो किस तरीके से पहले ब्राउनिश था, अब येलोइश कलर में कन्वर्ट हो रहा है धीरे धीरे। तो इस तरीके से ये oil रेडी होता है। आपने पूरा प्रोसेस देखा, हमने बादाम डाला, वो पाउडर हुआ, फिर ब्राउन हुआ, धीरे धीरे तेल निकला और फिर तेल एक समय के बाद देखिए मैंने कहा था तेल येलो होगा। अब ये तेल बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं है, ये तेल हार्डली गर्म उतना है जितना कि ये देखिए अब ये तेल अभी गर्म और थोड़ा बाकी है, तो थोड़ा और गर्म जब होगा तो जितना हम गर्म पानी पीते हैं ना उतना ही गर्म होता है, उससे ज़्यादा ये गर्म नहीं होता।
तो ये देख लो, मेरे हिसाब से ऑलमोस्ट प्रोसेस हो चुका है, राइट मैम? प्रोसेस हो गया है ना?
यस, मैंने जैसे, हाँ बिल्कुल, जैसे मैंने बताया था आपको कि तेल step by step colour change होगा और पूरी प्रोसेस होगी स्टेप बाय स्टेप फाइनल। अब तेल का कलर येलो हो चुका है और ये तेल पूरी तरह से तैयार है। अब हम इसे बाहर निकालेंगे और जनरली हम तेल को निकालने के बाद रात भर रखते हैं और जब ये पूरी तरह से नेचुरली सेटल हो जाता है, बॉटम में ये आलमंड के जो पाउडर होते हैं वो कुछ मात्रा में होते हैं जो नेचुरली सेटल होते हैं, उसके बाद हम इसे बॉटल में भरते हैं। पर हम आप सबके लिए हम इसे भर कर भी दिखाएंगे कि अगर फ्रेश oil अगर भरा जाए, फिल किया जाए तो किस तरीके से वो नज़र आता है। एरोमा तो मैं आप तक पहुंचा नहीं सकती, इसके लिए आपको ऑर्डर करना ही होगा।
सो, ये देख लो, मशीन बंद किया, अब यहाँ से oil निकलेगा। ओ my God, ये देखो कितना सारा oil निकला और यहाँ पे फिल्टर होके निकल रहा है, पूरा छन्नी से छाना जा रहा है इसको। और ये देख लो प्योर बादाम का oil है। आप लोगों ने पूरी वीडियो देखी है होगी तो आपको मालूम पड़ गया होगा इसमें ज़रा सा भी कुछ केमिकल नहीं डाला गया, कुछ भी नहीं डाला गया, ये पूरा प्रोसेस नेचुरल है। आप देख लो, बस ये मोटर यूज़ किया गया और चलते गया। और हाँ, जितना भी ऑटोमेटिक हो जाओ ह्यूमन की ज़रूरत लगती है, जैसे कि आंटी खुद मदद कर रहे थे, उसमें डाल रहे थे बार बार बादाम में। और ये देख लो, अब इसको फिलिंग भी करेंगे, राइट मैम?
यस, इसको फिलिंग करके मैं आपको दिखाऊंगी कि ये फिल होने पर फ्रेश oil अगर फिल किया जाए बॉटल में तो किस तरीके से नज़र आएगा।
oil निकाला गया है ना मशीन से, वही इसमें भरा जा रहा है। और ये ऐसे भी सेल होता है इसको स्टोर करने के बाद।
हाँ, कई लोग ऐसे आते हैं जो हमारे आउटलेट पे, वो कहते हैं कि हमें फ्रेश oil चाहिए, अभी निकाला है अभी दे दो, तो उनको तो दिया जाता है। पर कई बार क्या होता है, अगर हम ऑनलाइन इसे भेज रहे हैं कहीं दूर से, तो जब ये तेल अब उन तक पहुंचेगा, अगर मैं फ्रेश भर दूं तो कई बार ये पाउडर लेयर इतनी पहुंचेगी तो उनके मन में डाउट आ जाता है कि भाई ये क्या है। तो समझाने पे तो समझ जाते हैं, पर हमारी कोशिश होती है कि ओवर the night रखा जाए, सेटल तेल ही कस्टमर तक पहुंचाया जाए। तो ये हाफ लीटर मैंने भरा है।
बताइए अभी डिफरेंस, आपने जैसे बताया था कि वीडियो में आप डिफरेंस बताएंगे, तो प्लीज़ बताइए।
जी बिल्कुल, हाँ, ये हमने फ्रेश oil भरा है, अभी आपके सामने भरा हमने। ये अगर आप टच करेंगे तो थोड़ा सा आपको गर्म का भी एक फील आएगा, जितना हम, हाँ
तो ये बात सही बोले आंटी ने, गर्म है मैम।
हाँ। और ये तेल ऑलरेडी हमने ओवर the night रखा है और सेटल है। कई लोग ये वीडियो में देख के बोलेंगे ये फ़र्क है, ये क्या बता रहे हैं। तो आपको बताना चाहूँगी ये फ्रेश oil, ये फ्रेश oil है, ये ओवर the night एक या दो रात रख के जब नेचुरली सेटल हो जाता है तब ये तेल भरा जाता है, तो इस तरीके से कलर इसका नज़र आता है। तो thank you so much, आप आए और आपने हमारा वीडियो किया और हम लोगों तक इसी तरीके से ये एक मीडियम के ज़रिए हम लोगों तक पहुंचते हैं।
जैसे कि मैंने आप लोगों को दिखा दिया है बादाम का तेल कैसे बनता है, और ये हमारे पास फ्रेश है और गर्म भी है, और ये ट्वेंटी फोर आवर्स स्टोर हो चुका है और इसमें डिफरेंस आप लोगों को मालूम पड़ रहा है। तो आप लोगों को आंटी ने, मैम ने तो बता दिया इसके कितने बेनिफिट्स है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया और आप बादाम का तेल अब लगाना चाहते हो, मतलब आपको लग रहा है कि हाँ अब मैं बादाम तेल यूज़ करूँगा हर जगह खाने में पीने में, तो आप लोग ऑर्डर कर सकते हो। इनके ब्रांचेस घाटकोपर में भी आ चुके हैं, घाटकोपर मुंबई में, हमारे मुंबई में घाटकोपर में, और कहाँ है मैम?
कलवा में।
कलवा में, यानी कि थाने के पास।
थाने में है, घाटकोपर में। और ऐसे भी मैंने आपको वेबसाइट डाल दिया है इस डिस्क्रिप्शन में, आप लोग ऑर्डर कर सकते हो। Thank you for the watching the video. अगर आपको वीडियो पसंद आया तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और ये प्रोसेस बताओ कितने हाइजीन तरीके से बनता है। Okay, thank you.